हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनेल आज की इस वीडियो में हम बहुत ही ब्यूटिफुल सा फेस मार्थे साथ हैर बेंड भी मनाना सिखेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हम फेस मास्की ड्राफ्टिंग करेंगे और ये मेजर्मेंट टिनेजर्स के लिए है तो सब से पहले हम इस तरह से 13 बई 13 का एकस बोक्स बना देंगे चारोत रफ से ये 13 cm ही होगी इस तरह से 13 cm 13 cm बोक्स बना देने के बाद हम इस पर देखिए उपर से यहां से हम 2.5 cm पर एक पॉइंट डालेंगे और नीचे से 4 cm पर हम इस तरह से एक पॉइंट डालेंगे और नीचे की तरफ नीचे से उपर तक भी हम 2.5 cm पर इस तरह से पॉइंट डालेंगे सेम उपर भी हम 2.5 cm पर पॉइंट डालेंगे अब इसकी हम बिल्कुल मीडिल पॉइंट पर एक लाइन डालेंगे 13 cm का मीडिल पॉइंट होता है 6.6 cm और वहाँ पर हम इस तरह से एक लाइन डालेंगे देखे मीडिल पॉइंट से 4 cm तक इस तरह से मिलाएंगे और यहाँ पर भी इस तरह से मिलाएंगे जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो किस तरह से मिलाया जा रहा है इन पॉइंट को और यहाँ पर सीधा लाइन नहीं डालेंगे तो पहले यहाँ पर एक खालका सा राउंड शेप डालने के बाद यहाँ पर हम इस तरह से एक कार्ब लाइन डालेंगे तो यह हमारी माक्स की डाफ्टिंग हो गई आप इसकी स्क्रीन शोट ले सकते हैं और इसी में से आप अपना ड्राफ भी बना सकते हैं इस तरह से आप यहाँ की स्क्रीन शोट ले लिजिए और ड्राफ्टिंग के लिए रेडी हैं आप हम इसे काटिंग कर लेंगे तो इस तरह से काटिंग करने के बाद कपड़े में से हम सेम टू सेम फोर पीस निकालेंगे इस तरह से फोर पीस निकालने के बाद हम यह और भी इस तरह की चार स्ट्रेप्स चाहिए होंगी जिनकी मेजरमेंट है 4 cm x 12 cm और यह दो बड़े स्ट्रेप्स है जिनकी मेजरमेंट है 4 cm x 55 cm लेंग्थ आप इस तरह से माक्स पीस को लेंगे और दो पीस को फेस टू फेस राकते हुए इनकी मीडिल पर स्टीच डालेंगे सेम दोनों पीसेस पर इस तरह से कर लेंगे तो इस तरह से स्टीचिंग डाल लेने के बाद हम इस स्टीच वाला हिससे को इस तरह से सिधा करके दोनों को भी फिर से फेस टू फिस मिलाते हुए इनकी उपर नीचे स्टीच डाल लेंगे और ये चोटी वाली स्टेप को भी बीडिल पर इस तरह से फोल्ड डालते हुए एक स्टीच डालेंगे और इसे सीधा कर लेंगे सारे चोटे बोड़े स्टेप जितने भी है इन सोब को हम इस तरह से स्टीच डालेंगे और इनको सीधा कर लेंगे इस बोड़े स्टेप को भी हम इस तरह से फोल्डाने के बाद यहाँ पर एक तीर चा लाइन डालेंगे थाकि इसकी जो नोक वाला हिस्सा है और कुछ शापनेस आये तो इसे सिधा इस तरह से देखे मैंने स्टीच डाला हुआ है और इसे इनको सिधा करेंगे तो इस तरह से सिधा कर लेने के बाद मासकों भी हम सिधा करेंगे सिधा करने के बाद आप इस पर एक बार प्रेस कर लीजिए और यह मेजर्मेंट मैंने टीनेजर की एज के लिए ही बताया है आप बड़े साइज के लिए आप लाज साइज के भी बना सकते हो तो इस तरह से देखे से को हम अंदर की तरफ फोल्ड डालेंगे और बड़े वाले स्टिप को भी सेम हो इसे ही फोल्ड डालेंगे और इनको इस तरह से रखते हुए इनके उपर एक एक स्टीच डालेंगे तो सेम दूसरी तरफ भी हम इसे कर लेंगे इस तरह से स्टिच हो जाने के बाद ये पूरा हो चुका है अब मैं आपको इसे पहनना का तरीका भी बढ़ा देती हूँ तो वीडियो कैसे लेगी अच्छी लेगी हो तो प्लीस मेरी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर तो वीडियो अच्छे लगने पर प्लीस मेरी चैनल को ज्यादा से ज्यादा सा शेयर कीजिए लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और यहाँ पर आपको द